3.86 किलोमीटर पर आवर है। लेकिन ये सॉफ्टवेयर जब फ्लैश हुआ था यहाँ पे 180 किलोमीटर पर आवर यहाँ पे दिखा रहा था। ठीक है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि ये सिर्फ जो रिसेट मैंने किया। हेलो दोस्तों, welcome to awesome tech rider और फिर से हाजिर है और एक टेक्निकल वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं नेक्सॉन एक्जेड मॉडल में 15.22 का जो हरमन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया है उसके बारे में। ये सॉफ्टवेयर सबको क्यों नहीं मिल रहा है, अगर ये सॉफ्टवेयर आपको मिल भी रहा है तो उसमें आपको डूडल और drivenext का ऑप्शन क्यों नहीं मिल रहा है, कैसे ये ऑप्शन आपको मिलेगा, ये सब के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ। जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस हुआ है वो टोटल मैं शेयर करने वाला हूँ ताकि आपको इस इन्फॉर्मेशन से हेल्प मिले। और ये भी बताऊंगा इस सॉफ्टवेयर अपडेट से आपको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलता है, क्या बग्स है, फुल डिटेल्स आपको मैं बताऊंगा। जो भी कन्फ्यूजन है इस वीडियो से आपका टोटली दूर हो जाएगा। तो ये वर्जन मुझे कल ही अपडेट मुझे मिला है। तो पहले बात करते हैं 15.22 में जो डूडल है और drivenext है वो मुझे मिला कैसे, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं शेयर कर रहा हूँ आपसे। तो कल ही मेरा व्हीकल का सेकंड सर्विसिंग का डेट था और मैंने पहले ही बता दिया था कि मुझे 15.22 का अपडेट मुझे चाहिए। वहाँ जब मैं पहुँचा और जो भी सर्विसिंग करने के बाद जब सॉफ्टवेयर का टाइम जब आया तो जो बंदा था वहाँ पे पेन ड्राइव निकाल के यहाँ पे जो पोर्ट है वहाँ पे डाल के सॉफ्टवेयर को अपडेट करना चालू किया। तो मैं उससे पूछा भी कि इसमें जो डूडल है और drivenext है ये ऑप्शन इसमें है या नहीं, तो वो पहले तो कुछ बता नहीं पाया। फिर अपडेट आने के बाद जो वर्जन था 14.43 के बाद 15.22 वहाँ पे डिस्प्ले तो आ गया, लेकिन ये दो ऑप्शन उसमें था नहीं और उसमें कोई भी चेंजेस नहीं था। ठीक है, मतलब सिंपल लग रहा था 14.43 है, बस वो जो नाम है बस 15.22 हो चुका है और कुछ नहीं है। तो आ, मुझे ये चीज़ थोड़ा खटका क्योंकि बहुत आ, सोशल मीडिया में भी ये चीज़ चल रहा था कि किसी को मिल रहा है नहीं मिल रहा है। तो मैं क्या किया, जो यहाँ पे जो CSM जो है मैं उनको अप्रोच किया और उनको बताया कि ऐसा ऐसा चीज़ है मैंने अपडेट किया है लेकिन मुझे ये दो फैसिलिटीज़ मिला नहीं है। तो उनका कहना ये था, अब ये जो चीज़ है ये ध्यान से सुनिएगा, उनका कहना ये था कि ये जो दो ऑप्शन है डूडल और drivenext, ये अभी तक भी ट्रायल बेसिस में है। टाटा अभी तक इसको अपने वेबसाइट में डाला नहीं है क्योंकि अभी भी ये ट्रायल बेसिस में इसमें कुछ बग्स भी हैं, बहुत सारे रिपोर्ट भी आ रहे हैं। तो ये थोड़ा-थोड़ा करके कुछ-कुछ कस्टमर को दिया जा रहा है ताकि वहाँ से फीडबैक लिया जाए और इन फ्यूचर इस चीज़ को टोटली इम्प्रूवमेंट करके टाटा का जो वेबसाइट है वहाँ पे जैसे आप फाइल को डाउनलोड कर रहे हैं उसी में इस चीज़ को पंच करके दिया जाएगा, लेकिन बाद में, अभी नहीं। उन्होंने ये बताया आप एक बार फिर से जाइए, मैं बात कर लेता हूँ, आपको ये अपडेट मिल जाएगा। तो मैं फिर से वहाँ से अप्रोच किया। अब वहाँ पे क्या हुआ, उन्होंने OBD में लैपटॉप को कनेक्ट किया और हरमान में जो IT sector जो है उनका एक फ़ोन नंबर उन्होंने दिया, जो टाटा का जो सर्विस सेंटर में जो पर्सन था उनको दिया था, वो उस बंदे को फ़ोन लगाया और वहाँ से ये जो फुल इंफॉर्मेशन सिस्टम है वो वहाँ से वो अपना सॉफ्टवेयर के साथ, मैं यहाँ पर सॉफ्टवेयर का नाम डिस्क्लोज़ नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंशियल है और मैं पैरामीटर्स भी डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा यहाँ पे। मैं वहाँ पे पूछा भी था कि इसका वीडियो ले सकता हूँ या नहीं, तो उन्होंने साफ कहा था कि सर ये कॉन्फिडेंशियल है पैरामीटर। तो मैं आपको भी कहता हूँ कि ये सोशल मीडिया में इस टाइप का पैरामीटर शेयर मत कीजिए, ठीक है।
तो वो बंदा क्या किया, इंफोटेनमेंट सिस्टम को कनेक्ट किया थ्रू ओबीडी अपने सॉफ्टवेयर से, और उसको कोई मतलब नहीं था ये जो व्हीकल है कौन सा मॉडल है, एक्जेड है, एक्जेड प्लस है, कुछ नहीं है, क्योंकि हर एक हरमान में अपना एक आईपी एड्रेस है, ठीक है, उनका कहना ये था। और उसको कनेक्ट करके जो भी डेटा है यहाँ से फेच करके जो भी पैरामीटर्स था वो वहाँ पे चेंज करके सिस्टम को जब रिबूट किया गया तो ड्राइव नेक्स्ट और जो डूडल है वो ऑप्शन तुरंत आ गया। तो ये प्रोसेस में हार्डली लगा होगा दो से तीन मिनट, ठीक है, ये जो पैरामीटर्स जो चेंज हुआ। और जो पेन ड्राइव से जो 15.22 सॉफ्टवेयर डाला गया था वो अराउंड फ्लैश होने में 15 टू 20 मिनट ऐसा कुछ लगा था टोटल फ्लैश होने में। तो यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, सिर्फ पेन ड्राइव से या ओबीडी से अगर इसको फ्लैश मारते हैं तो नहीं होगा, ठीक है। ये टोटली हाथ है इनका, जो हरमान का जो आईटी सेक्टर है वहीं से वो लोग कनेक्ट करके इस पैरामीटर चेंज करने के बाद ही ये दो ऑप्शन अनलॉक होके आपके स्क्रीन में डिस्प्ले होगा, नहीं तो नहीं होगा। इन फ्यूचर जब टाटा अपने साइड से टोटली क्लियर अप हो जाएंगे कि हाँ इसमें और कुछ प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी कस्टमर से कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रहा है या फीडबैक प्रॉब्लम का नहीं आ रहा है, तो ये अपने सर्वर में डाल देंगे। वहाँ से फिर आप डाउनलोड करके आप जब डालेंगे, फ्लैश जब करेंगे पेन ड्राइव से, आपको दोनों ऑप्शन मिल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब बात करते हैं कि इसमें क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलता है और उससे क्या आपको मदद मिलता है और छोटा मोटा बग्स क्या है इसमें। तो चलिए सीधा स्क्रीन में आपको दिखाता हूँ इंफोटेनमेंट सिस्टम का। तो यहाँ पे मैं सिस्टम को ऑन करता हूँ। यहाँ पे स्टार्टअप इमेज आप देख पाते हैं पहले जो आप सेट करते हैं, मैं दिखाऊंगा कि ये आपको कैसे मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं साउंड को बंद कर देता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेन स्क्रीन है, ठीक है। और मैं आपको सॉफ्टवेयर में दिखा देता हूँ पहले। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि r 15.22 इसका वर्जन है। अब चलते हैं मेन स्क्रीन में आपको क्या क्या मिलता है। मेन स्क्रीन में आपको यहाँ पे करंट ट्रिप मिलता है यहाँ पे, और एफिशिएंसी, ड्राइविंग, सेफ्टी ये सब मिलता है। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा पैरामीटर्स आपको दिखा देगा और बहुत सारा ऑप्शन भी दिखाई देगा। ये है करंट पेज। फिर नेक्स्ट मैं जाता हूँ, ये ट्रिप ए का है, ये ट्रिप बी का है, फिर आता है ओवरऑल, फिर आता है बेस्ट, उसके बाद आता है ये लास्ट, उसके बाद फिर से रिपीटिंग स्क्रीन जो है करंट। तो जब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं ये करंट पेज दिखा रहा है और ये लास्ट ट्रिप दिखा रहा है। तो यहाँ पे आपको क्या-क्या दिखने को मिलता है, यहाँ पे एफिशिएंसी मतलब इंजन का जो एफिशिएंसी है वो, ड्राइविंग जो जैसे आप ड्राइविंग किए हैं, लास्ट जो ड्राइविंग आप किए हैं उसमें आपको रेटिंग मिलेगा। तो ये ओवरऑल व्हीकल जो भी आप क्लच, ब्रेक, एक्सीलेटर जो भी दबा रहे हैं सबको रीडिंग लेके ये रेटिंग आपको दिया जाता है। सेफ्टी रेटिंग दिया जाता है कि कैसा व्हीकल का सेफ्टी रेटिंग अभी आप यूज़ कर रहे हैं, पैसेंजर सीट में सीट, सीट बेल्ट बंधा है या नहीं, आप सीट बेल्ट को यूज़ कर रहे हैं नहीं। तो और इसमें अगर और भी डिटेल्स आपको देखना अगर चाहते हैं तो एफिशिएंसी में क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ट्रिप ड्यूरेशन कितना का है, एवरेज फ्यूल इकोनॉमी आपको लास्ट में कितना मिला है। मुझे 20.4 जब मैं ऑफिस आ रहा था ये उसी का रीडिंग है। एवरेज स्पीड मेरा 48.49 आया है। फिर नेक्स्ट स्क्रीन में जाता हूँ, यहाँ पे टॉप स्पीड जो मेरा उठा था 93.49, प्रॉपर गियर यूटिलाइजेशन 96.79। तो ये सब चेंज होता रहता है जैसे जैसे आप इसको चलाते हैं व्हीकल को। एवरेज एक्सेलेरेटर पेडल ट्रैवल, मतलब जो एक्सेलेरेटर का जो पेडल है वो कितना आप दबा रहे हैं, कितना परसेंटेज आप यूज़ कर रहे हैं, फुल यूज़ कर रहे हैं या कितना परसेंटेज मैक्सिमम यूज़ कर रहे हैं, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। कौन सा वाला गियर ज़्यादा आप यूज़ कर रहे हैं उस ट्रिप में, या जो भी करंट आप पेज में अगर रहते हैं तो करंट कौन सा गियर आप ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो वो भी यहाँ पे दिखाएगा। तो सेकंड पेज में थर्ड पेज में जाते हैं। यहाँ पे सेफ्टी में आपको सीट बेल्ट यूटिलाइजेशन 99.12 है। ओवर स्पीडिंग मैंने एक बार भी नहीं किया है। लास्ट जो मेरा ट्रिप था, हार्श एक्सेलरेशन मुझे जहाँ तक लगता है मैंने ओवरटेक जब किया था, मैंने हार्श एक्सेलरेशन किया था, उसी का ये रीडिंग है। हार्श ब्रेक एक भी नहीं है। तो ये भी जो भी पैरामीटर आप देख रहे हैं, एक बंदे को समझने में बहुत इजी होता है कि वो कैसे व्हीकल को ट्रीट कर रहा है, कैसे वो चला रहा है और कैसे अपने आप में वो अपना इम्प्रूवमेंट ला सकता है। ये कोई भी अगर नया नया व्हीकल अगर कोई सीख रहा है नेक्सॉन में तो उसके लिए भी बहुत हेल्पफुल मिल सकता है। और ये जो जो भी आप सिस्टम आप देख रहे हैं, कस्टमर के लिए भी हेल्पफुल है और सर्विस सेंटर में जो बंदा काम करेगा उसके लिए भी चीज़ को समझना बहुत इजी हो जाएगा, क्योंकि अगर पेशेंट अपना प्रॉब्लम ठीक से समझा नहीं पाएगा डॉक्टर को तो डॉक्टर कैसे ट्रीटमेंट देगा अपने पेशेंट को। तो ये कुछ ऐसा ही है, ठीक है। ये जितना डायग्नोसिस बंदा कर पाएगा कस्टमर केयर में, उतना अच्छा आपको वो सपोर्ट भी दे पाएगा। वो भी आपको समझा पाएगा कि आपका ड्राइविंग पैटर्न ऐसा है वैसा है, आप इसको सुधारिए, इसको ठीक कीजिए। तो ये ओवरऑल चीज़ को इम्प्रोवाइज़ करने के लिए दिया गया है। अब ये जो ये जो मैंने कहा, ये लास्ट का जो देख सकते हैं, मतलब लास्ट ड्राइव जो मैंने किया था ये उसका आ, ये दिखा रहा है। अब मैं ट्रिप करंट में जाता हूँ तो ये देखिए, अभी जब मैं ड्राइविंग शुरू करूँगा तो यहाँ पे सब रीडिंग आना शुरू हो जाएगा। ट्रिप ए का यहाँ पे देख सकते हैं कि एवरेज फ्यूल इकोनॉमी 17 किलोमीटर पर लीटर है और डिस्टेंस ट्रेवल 36.7 है। ये पहले बहुत ज़्यादा था, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा बग था। अब यहाँ पे बग के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। एफिशिएंसी में जब क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए एवरेज स्पीड यहाँ पे 33.86 किलोमीटर पर आवर है, लेकिन ये सॉफ्टवेयर जब फ्लैश हुआ था यहाँ पे 180 किलोमीटर पर आवर यहाँ पे दिखा रहा था, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि ये सिर्फ जो रिसेट मैंने किया था ट्रिप ए में ही किया था, ट्रिप बी को नहीं किया था। तो मैं ट्रिप बी में जाता हूँ तब आप और भी अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ पे देखिए 171.79 किलोमीटर पर आवर। भाई इतना स्पीड मैंने इस गाड़ी में नहीं उठाया है, ठीक है। मैक्सिमम 120 तक मैंने गया था, उसके बाद नहीं गया था। तो ये एक छोटा सा बग भी बोल सकते हैं या नहीं भी बोल सकते हैं, लेकिन ये ठीक होगा तभी जब आप ट्रिप बी को रीसेट करेंगे। आप यहाँ से रीसेट कीजिए, ये क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मांगेगा, ठीक है। मैं यहाँ पर कैंसिल कर देता हूँ। ये दिखाने के लिए मैंने इसको रीसेट नहीं किया था, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी डिटेल्स आप देख रहे हैं, ठीक है, एवरेज फ्यूल जो भी है 15.3 थ्री, तो यहाँ पर भी सेम आप देख सकते हैं 15.3 है, two, two four two point nine kilometre cover हुआ है। तो यहाँ पर भी आप सेम देख सकते हैं two four two point nine kilometre cover हुआ है। लेकिन ये जो है स्पीड है ये तभी जाके ठीक होगा जब आप इस ट्रिप को बी को रिसेट करेंगे, तो उसके बाद से ये प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे ओवरऑल। ओवरऑल का मतलब है जो ओडोमीटर का जो रीडिंग है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये चीज़ नया चीज़ दिया है कि ओडोमीटर का जो एवरेज फ्यूल इकोनॉमी बोल सकते हैं वो यहाँ पे डिस्प्ले में पहले दिखाता नहीं था, ठीक है, उस पेज में नहीं था। कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर सकता था वो दिखाता था फ्यूल देके, लेकिन वो ऑप्शन नहीं था। यहाँ पे आपको ये दिखने को मिलता है, ठीक है। तो ये एक अच्छा चीज़ है। अब जो बेस्ट है, मतलब जो ओवरऑल अभी तक जो बेस्ट परफॉर्मेंस आपका रहा है वो रीडिंग आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसको देख के आप टैली भी कर सकते हैं कि कौन सा मोड में आपका व्हीकल बहुत अच्छा चल रहा है या जो भी है। और ये लास्ट है, जो लास्ट आप चलाए थे, फिर से घूम फिर के वही वाला पेज आ गया, ठीक है। अब कुछ इम्प्रूवमेंट के बारे में बात करता हूँ, ठीक है। बहुत लोग का कहना है कि साउंड में डिग्रेड आ गया है, ठीक है, डिग्रेडेशन हो गया साउंड, लेकिन मेरे केस में साउंड डिग्रेड बिल्कुल भी नहीं हुआ है। मेरे केस में जो साउंड है, म्यूजिक सिस्टम जो है मेरे केस में इम्प्रूव हुआ है। इम्प्रूव की सेंस से हुआ है, जो बेस जो है और जो सूदनेस जो है साउंड में वो बहुत एनहेंस हुआ है। ये मेरा पर्सनल फील है और ये चेंज हुआ भी है, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत गाना सुनता हूँ जब भी मैं ड्राइव करता हूँ तो मुझे ये आ, समझ में आता है डिफरेंस। और ये देखिए, अब देखिए अभी इंफॉर्मेशन सिस्टम को मैं टच नहीं कर रहा तो यहाँ पे स्टिकर आ गया, ठीक है। मेरा बेटा का पिक्चर है तो यहाँ पे ये स्टिकर आ गया, ठीक है। अब जब भी मैं कहीं पे भी क्लिक करूँगा तो ये चला जाएगा। तो ये है डूडल से आप कर सकते हैं। सॉरी, आप यहाँ पे जाइए। और एक चीज़ जो स्क्रीन टच है पहले से इम्प्रूव हुआ है, वो भी इम्प्रूव हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डूडल में चला जाता हूँ, तो यहाँ पे माई स्टिकर है, ठीक है। माई स्टिकर में आपको यहाँ से एक्टिवेट करना है, तभी जाकर स्टिकर एक्टिवेट होगा। और ये जो पिक्चर है आप कनेक्ट नेक्स्ट से ही आपको एप्लीकेशन जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है मोबाइल में, वहीं से आपको सिंक्रोनाइज करके करना पड़ेगा। वो भी मैं स्क्रीन डिस्प्ले करके मैं आपको दिखा दूंगा अभी, ठीक है। मैं इसको प्रीव्यू करता हूँ तो देखिए जो आप पिक्चर सेट किए हैं वो यहाँ पे दिखाएगा। और बैक करके स्टार्टअप इमेज जो है उसको भी आपको यहाँ से एक्टिवेट करना पड़ेगा। यहाँ से भी प्रीव्यू कर सकते हैं जो पिक्चर आप डाले हैं। तो ये जो डूडल का जो सिस्टम है क्या है, बहुत लोग पसंद करते हैं। कोई भगवान का पिक्चर रखो या कोई अपना लव्ड वन जो भी है उनका पिक्चर रखो, तो ये अपना अपना पसंद है। इसको एक्टिवेट भी रख सकते हैं, डीएक्टिवेट रख सकते हैं। मैं स्टिकर में अपना बेटे का पिक्चर रखा हूँ क्योंकि देखने से भी ये लगता है कि मैं ज़्यादा ओवर स्पीड ना करूँ, ठीक है। ये कुछ स्पीड कंट्रोल जैसे मेरे लिए काम करता है। तो अब चलते हैं कि डूडल को आप कैसे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अभी मैं अपना मोबाइल का स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ आपसे।
तो अभी तो अभी ये मोबाइल स्क्रीन में शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे Connectnext में मैं क्लिक करता हूँ। ब्लूटूथ से आप पहले इसको कनेक्ट कर लीजिए और इसको प्ले स्टोर से आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। पहले व्हीकल को आप ऐड कर लीजिएगा अपना जो भी मॉडल है। तो ये यहाँ पे सिंक्रोनाइज हो रहा है अभी। तो चलिए ये आ गया मेरा मॉडल जो भी है, डिस्टेंस टू एम्प्टी ये आ गया, ओडोमीटर का रीडिंग आ गया, सब कुछ आ गया। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, फ्यूल यहाँ पे लेवल आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे पहले जो नीचे से सॉरी ये, ये वाला पेज नहीं, होम पेज में दिखाता हूँ जी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि माई स्टिकर और स्टार्टअप का पहले ऑप्शन नहीं रहता था, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्टअप में आप क्लिक कीजिए, यहाँ पे जो भी पिक्चर आप सेट करना चाहते हैं उसको सेट करके, ठीक है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो स्टार्टअप इमेज ऑटो सिंक है इसको ऑन कर दीजिए, ठीक ठीक है। और सेट एज स्टार्टअप इमेज को क्लिक कर दिए तो ये स्टार्टअप इमेज में सेट हो जाएगा। एक बार उसको जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है उसको रिस्टार्ट कर लीजिएगा, ठीक है। एक तो ये हो गया, दूसरा हो गया आपका जो माई स्टिकर है वो भी सेम टू सेम है। टोटल तीन पिक्चर आप ऐड कर सकते हैं इसमें, तो उसमें भी सेम प्रोसीडियर है, लेकिन ये पिक्चर इसी ऐप से डल सकता है, ठीक है। और इसमें जो भी ऑडियो सेटिंग है उसमें और भी कुछ नहीं है, पहले जैसा जो भी था वही है, सेम टू सेम। लेकिन भाई ऑडियो एनहेंस हुआ है, सच में एनहेंस हुआ है, जो म्यूज़िक सिस्टम है एनहेंस हुआ है। और नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डूडल में माई स्टिकर ऑटो सिंक को यहाँ पे भी आप ऑन और ऑफ इसमें कर सकते हैं। तो इसमें और कुछ नहीं है, इसमें इतना ही अपडेट आया है एप्लीकेशन में।
तो दोस्तों फिर से मैं समराइज़ कर देता हूँ कि अगर 15.22 में आपको डूडल और ड्राइव नेक्स्ट चाहिए तो टाटा सर्विस सेंटर से कुछ नहीं हो सकता। टाटा सर्विस सेंटर में आपको जाना पड़ेगा, लेकिन वहाँ से कनेक्ट करना पड़ेगा। जो हरमान का जो आईटी सेक्टर है वो वहाँ पे कोई बंदा रहेगा वही वहाँ से उसको कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि अभी तक जो टाटा का जो सर्विस सेंटर है वहाँ पे कोई भी बंदा को अभी ये ऑथराइजेशन मिला नहीं है कि ये अपडेट वहाँ से करे, तो आप बोलने से भी वो लोग करेगा नहीं, ठीक है। और बहुत लोग को ये चीज़ पता भी नहीं है क्योंकि अभी तक ये चीज़ स्टेबल में नहीं है। जैसे एंड्रॉयड में होता है कि बीटा वर्जन पहले निकलता है, कुछ कुछ लोगों को दिया जाता है, फिर वहाँ से फीडबैक लेके उसको ठीक ठाक करके फिर से दिया जाता है ग्लोबल वर्जन में, कुछ कुछ ऐसे ही है, समझ लीजिए, ठीक है। तो आप अपने जो कस्टमर सर्विस मैनेजर जो है अपने एरिया में उनको कांटेक्ट कीजिए, खबर लीजिए उनसे और उनसे रिक्वेस्ट कीजिए कि आपको ये अपडेट चाहिए, तो वहाँ से वो कांटेक्ट करके अपॉइंटमेंट ठीक करके आपको ये अपडेट मिल सकता है बहुत इजीली। तो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा दोस्तों तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। किसी फ्रेंड को अगर हेल्प करना चाहते हैं इस इन्फॉर्मेशन से तो प्लीज़ इस वीडियो को उनको शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching Awesome Tech Rider and keep watching Awesome Tech Rider.